Good evening friends, आज हम discuss करने जा रहे हैं Direction Sense Test ये Reasoning का ही topic है और examination point of view से काफी ज्यादा important है हर exam में आपको Direction Sense Test में से definitely minimum एक question आपको ज़रूर देखने को मिलता है कभी-कभी दो questions भी पूछे जाते हैं जहां पर reasoning की weightage जिन exams में reasoning की weightage ज्यादा होती है तो वहाँ पर दो या तीन questions भी पूछे जाते हैं लेकिन कोई ऐसा exam नहीं है कि जिसमें अगर कुछ reasoning का syllabus है उस exam में तो direction sense से question ना आए तो काफी important रहने वाला examination point of view से इसको आप अच्छे से समझे आज हम direction sense test के कुछ important concepts को समझने वाले हैं अगर हम directions की बात करें तो हमारे पास चार main directions होती है North, South, East and West इन directions को find करने का एक बहुत ही basic और simple सा trick है कि अगर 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 सन जहां से जिस direction से sun rise करता है जहां से सूरज निकलता है अगर उस direction की तरफ आप face करके खड़े हो जाए तो आपके सामने east होगा और आपकी back side पे west होगा आपके left side पे north होगा और आपकी right side पे south होगा एक पर फिर से में बहुता देता हूँ कि मान के चली आप इस position पे खड़े हैं sun की तरफ face करके तो आपके सामने क्या होगा east और आपकी back side पे west होगा आपकी right hand side पे south और आपकी left side पे north ये तो बात होगी main directions की अब हम main directions के इलावा भी कुछ directions होती हैं जिने हम cardinal directions कहते हैं cardinal directions याद रखिए कि ये वो directions होती हैं जो कि दो main directions के बीच में represent होती हैं ठीक है जैसे अगर ये main directions हैं आपकी north and east इन main directions के बीच में कौन सी cardinal direction होगी north east direction इसी तरह से south और east के बीच में कौन सी cardinal direction आगी south east direction और south और west के बीच में south west direction और north and west के बीच में north west cardinal direction तो टोटल हमारे पास चार main directions है north, south, east and west and similarly हमारे पास चार cardinal directions है टोटल north east, south east, south west, north west ओकी अगर हम directions के बीच की angles की बात करें तो जो main directions की बीच में angles बनते हैं वो 90 degree के होते हैं किसी भी main direction को आप देख लीजे चाहे आप north या east के बीच का angle देख लीजे, east या south का angle देख लीजे south west या फिर west और north की बीच का angle देख लीजे जहां भी देखेंगे आप main directions की बीच में angle तो वो हमेशा 90 degree होगा ठीक है? वो angle कितना होगा? 90 degree इसी तरह से अगर हम cardinal directions की बीच का angle देखें तो cardinal directions की बीच का angle होता है 90 का half कितना होगा? 45 degree तो इसे हम यह कह सकते हैं कि cardinal directions main directions के exact half में आके बनती ठीक है? तो तीन दो चीजें आपको directions के बारे में याद रखनी हैं एक तो main directions चार तरह की होती हैं North, South, East and West और main, दो main directions के बीच में आपकी आजाती है cardinal direction वो भी चार directions होती है North, East जो के North और East के बीच में होती है South East जो के East और South के बीच में होती है South West जो के South और West के बीच में नार्थ वेस्ट जोके नार्थ वेस्ट के बीच में हो डारेक्शन तो चार कार्डिनल डारेक्शन और में डारेक्शन ओके अब इन डारेक्शन के बीच में एंगल में डारेक्शन के बीच में एंगल 90 डिग्री और कार्डिनल डारेक्शन के बीच का एंगल 45 डिग्री होता ह अब अगर हम angles of moments की बात करें, सबसे पहले तो moments देख लेते हैं, अगर हम right side पर moment कर रहे हैं, right hand side पर moment कर रहे हैं यह देखिए, अगर हम right side पर moment कर रहे हैं तो उस moment को हम कहते हैं clockwise direction, ठीक है, clockwise इसलिए कहते हैं क्योंकि अगर आप wall clock को देखें और उसकी जो needles होती है, वो जिस direction में moment करती हैं, वो right direction होती है, ठीक है, और right direction जहां भी आएगी, उसे हम क्या कहते हैं clockwise direction, मतलब right direction जहां भी आएगी, तो हम आपको समझ जाना चाहिए, अगर कहीं clockwise direction पूछी जाती है एक्जाम में, तो आपको एकदम से समझ आ जाना चाहिए, कि यह right direction में moment हो रही है, अगर कहीं anti-clockwise की बात कर रहा है, तो आपको एकदम से clear हो जाना चाहिए, यह कौन से direction की बात कर रहा है, left direction की बात कर रहा है, अगर हम angles of moments की देखें, तो हम already discussed कर चुके हैं, अगर हम नार्थ को zero मान के, अगर हम right की तरफ moment करें, यहां से हम चल रहे हैं, 45 degree, फिर से 45 degree 90 हो गया, again 45 45 degree क्यों add कर रहे हैं, क्योंकि हम पता है कि cardinal जो directions होती, उनका angle कितना होता है, 45 degree, यहां से फिर हम 45 चल रहे हैं, तो 135 और 45 कितना हो गया, 180 और 180, 45, 135 और 270 और 315 और complete हमारा होता है, जाके 360 पर, तो यह हो गया angles of moment और moment, moments में simple आपको इतना याद रखना है, कि अगर हम right side पर moment कर रहे हैं, तो उसे हम clockwise moment कहेंगे, और अगर हम left side पर moment कर रहे हैं, तो उसे हम क्या कहेंगे, anti-clockwise, उसके बाद एक और concept आपको याद रखना है, यह भी questions में apply होता है, इसे हम कहते हैं, Pythagoras theorem, तो Pythagoras theorem में, हमें जब दो directions के, यह दो positions के shortest distance को निकालना होता है, तो हम Pythagoras theorem का use करते हैं, इसे हम कहें कि यह कोई triangle है, ठीक है, इसमें यह एक initial position है, और कोई बंदा है, जो कि initial position से final position के तरफ जा रहा है, ठीक है, वो B point से होके जा रहा है, ठीक है, अब A, अब कोई, यह कोई person है, से T कहा लिजी इसको, यह T जा रहा है, towards C, लेकर यह B से होके जा रहा है, C की तरफ, ओके, यह C की तरफ जा रहा है, और B से होके जा रहा है, यह A से इसने start किया, तो A इस की क्या होगी, initial position, और C, जहां पर यह जाएगा, वो कोई सी position आगी, इसकी, final position, अगर हम कहें, कि initial position से, initial position से, final position का shortest distance क्या होगा, तो initial position से, final position का, यह तो longest distance हो गया, अगर हम शार्ट कट करें, तो शार्ट कट यह होगा, सामने देख रहा आपको, यह तो shortest distance है, ठीक है, इसी को हम पाइथा गुरस थिरम से निकालते हैं, कि अगर हमें दो distances पता होगे, तो तीसरा distance हम निकाल सकते हैं, चलिए देखते हैं कैसे निकालते हैं, सबसे पहले तो पर एंगल बन रहा है, उसे हम कहते हैं, परपेंडिकुलर, ठीक है, तो A, B पर एंगल बन रहा है, 90 डिगरी का, तो हम कहते हैं इसे परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर के just adjacent यहां पर आपको देखने को मिलेगा, बेस, ठीक है, और BC के आओ गया, बेस, और यह जो shortest distance था, यह triangle का, जो सबसे longest side होती है, उसे हम hypotenuse कहते हैं, AC के आगे आपका, hypotenuse, पाइथागोर स्थिरम क्या कहता है, कि hypotenuse का square is equal to perpendicular का square plus base का square, यह hypotenuse, पाइथागोर स्थिरम का formula है, को हमेशा आपको याद रखना है, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, hypotenuse is equal to perpendicular का square plus base का square, और यहाँ से जो square हमने remove किया था, इसको हमने complete square कर दिया, right hand side पर, यह left hand side थी, यहाँ से हमने square को remove किया, और right hand side पर हमने complete square root के under कर लिया, hypotenuse के square को, sorry, base के square को और perpendicular के square को, ठीक है, तो यह था पाइथागोर स्थिरम, पाइथागोर स्थिरम हमेशा आपको याद रखना है, यानि कि hypotenuse का square is equal to base का square plus perpendicular का square, okay, तो यह simple सा, पाइथागोर स्थिरम था, यह भी questions में काफी apply होता है, तो चलिए apply करके देख लेते हैं, हम एक question को solve करते हैं, यह पाइथागोर स्थिरम से ही solve हुआ, हमें कहता है कि, ocean, ok, एक question में कहता है कि,iasm एक position है A, एक position है A, उससे वो 8 km North East की direction में चलता है, , यहाँ से वो 8 km चलेगा North East की direction में, यहीं कि अगर इसकी initial position यह है,तो initial position से वो North East की तरफ कितना चलेगा, एट किलो मेटर है, इनिशिल पोजिशन उसकी A है, ठीक है, यहनके स्टार्टिंग पॉइंट है, उसके बाद दूसरा ही कंडिशन यहां पर दियुई है कि वो 6 किलो मेटर देन सोर्थ इस्ट की तरफ चलता है, तो नार्थ इस्ट पर जाके सोर्थ इस्ट की तरफ वो कितना चलता है, 6 किलो मेटर, तो यह सोर्थ इस्ट की तरफ कितना चल गया हो, 6 किलो मेटर, तो यह इसका स्टार्टिंग पाइंट हो गया, और यह शयाम का एंड पाइंट हो गया, शयाम का यह क्या हो गया, एंड पाइंट हो गया, C, अब मैं पूछा गया है, कि सबसे पहले तो हमें पता है कि shortest distance क्या होता है कि अगर हम क्या करें एक straight line को initial position से final position पर ड्रा करें तो यह होता है हमारा shortest distance पाइथाग्रोस theorem की अकार्डिंग अगर हम देखें तो जो shortest distance होता है between initial and final position उसे हम क्या कहते है हाई-party news यहाँ पर कहीं 90 degree का angle बन रहा है तो यह BC side कौन से होगे हमारी perpendicular और यह AB side कौन से होगे हमारी base और AC अन्द पता है हाई-party news आप चलिए question को आगे सावाल करते है ठीक है तो हमें पता है कि base क्या है, AB base है AB और BC perpendicular BC perpendicular और AC hypotenuse यानिके shortest distance हमें तो base की value दी हुई है, base की value हमें यहाँ से base की value कितनी है तो base की value कितनी है, AB की value कितनी है, 8 km और BC की value यानिके perpendicular की value कितनी है, 6 km और हमें value पता करनी है, AC की यानिके hypotenuse की value हमें पता करनी है तो ग्रस्तिम क्या कहती है, कि hypotenuse का square is equal to base का square, AB का square, plus BC का square hypotenuse का square is equal to base का square, plus perpendicular का square okay, hypotenuse हमें find करना है, तो AC का square is equal to अब देखे, base का square कितना आ गया, base कितना आ गया हमारे पास, 8 km ठीक है, base कितना आ गया, 8 km, plus perpendicular कितना आ गया, 6 km so, AC का square is equal to so, यहाँ पर 8 का square आ गया, ठीक है, 8 का square आ गया, 64, plus 6 का square आ गया, 36 तो totally हमारे पास बन के आएगा, 100, AC square is equal to 100, अब इसको मैं अगर ऐसे लिख दूँ, AC is equal to under root 100, तो सही है, क्योंकि जब हमने क्या किया यहाँ पर, हमने square को remove करके, left hand side से हमने square को हटा के, हमने right hand side के 100 पे square लगा दिये, ठीक है, अब इस square root को remove करना है, फिर जाके हमारा answer निकलेगा, square root को remove करने का तरीका है, एक आसान सा तरीका है, मैं तुमको बता देता हूँ, अगर मैं 100 को ऐसे लिख दूँ, 10 का square क्या, तो यह क्या ठीक है, बिल्कुल ठीक है, क्योंकि 10 का square मैं पता है 100 होता है, 10 को हम अगर दो बर multiply करेंगी, तो यह 100 हो जाएगा, ठीक है, तो यह 100 के इस राबर हो गया? तो मैं 10 का square लिख सकता हूँ, यह square, इस square के साथ cancel हो जाएगा, हमारे पस answer कितना आ जाएगा? 10 हाइपार्टिन उसके इतना हो गया हाइपार्टिन उसमारे पास आ गया निकल कि इतना आ गया 10 ठीक है हाइपार्टिन इसके वैल्यू कितने आ गया 10 clear so हम यहाँ पर कह सकते हैं therefore shortest distance between initial and final position is 10 अब हमें total distance भी पूछा हुआ है total distance कैसे निकालेंगे जो उसने travel कि हमें shortest distance तो यह निकाला है इसको include नहीं करेंगी total distance जो उसने travel किया है 8 और 6 14 km ठीक है so total distance and total distance is equal to 14 cm total distance कितना हो गया 14 cm ओके I hope कि आपको यह question समझ में आया होगा clear होगा अच्छे से चलिए एक पर फिर से हम देख लेते हैं इस question में पूछा गया है कि श्याम 8 km चलता है North East की तरफ तो हमने directions में जब basic directions देखी थी तो हमें देखा था कि directions को कैसे find करते हैं यह North है यह South है यह East है और यह West है यहां पर कहीं North East आता है यहां पर सोथ-West है और इदर सोथ-East है तो श्याम सबसे पहले कहां पर किस direction में चलता है यह श्याम की ओरिजिनल position है मान के चलिए तो इस ओरिजिनल पोजिशन से किस direction में चलता है North East तो यह देखे North East इसी direction में चल रहा है कितना 8 km फिर 8 km से वह एक टान लेता है और चलता है सोथ-East direction की तरफ 6 km ठीक है यह रही सोथ-East की direction तो इसी direction में जाएगे कितना 6 km हमें पूछा गया है कि तो इनिशन पोजीशन से बताएए कि इसील से वाईने पोजीशन के बीच का distance कितना है एक चीज तो यह पूछी घी है दूसरा पूछा गया है कि शयाम ने टोल कितना distance ट्रेवल किया हैं हम पताएक कि इशाओ इनिश्यल से final positions के बीच का डिस्टेंस हम पाइथागोरस थिरूं से निकालते हैं वह हमने पाइथागोरस थिरूंग आपलाई की क्या कि कहते है पाइथागोरस थिरौंग कि हाइप पार्टी इसका square, यहने कि shortest distance का scale is equal to base का K легerूर Evangelion को worldwide ठीक रही हमने हैं अर्ग कुरी उ 생्क को सासे बाद फिर थैय्टीबर अमें हमने पता兩 क juste बेखार है थिदेन values निल क्या प्लास कियो से बाल मेंने के सब्सक्राइब गातल की आकर जागे यह था basic introduction about direction sense test, I hope कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा, अगर आपको समझ में नहीं आया है तो आप एक पर फिर से इस वीडियो को repeat करके देख लीजिए, और नीचे comment sections में ज़रूर बताईए कि आपको यह जो हम reasoning की lecture series हमने जो start की हुई, यह कैसी लग रही है और हमें क् reasoning की ओर lectures upload करने चाहिए या नहीं, क्योंकि अभी तक 3 lectures में upload कर चुका हूँ, यह आज की 4th lecture है, लेकिन अभी तक कोई positive response मुझे नहीं मिला है आपकी तरफ से, तो आप comments करके जरूर बताईए कि क्या हमें reasoning की test, जो यह lecture series हम करवा रहे हैं, इनको continue करना चाहिए या नहीं, ठ प्रिवा हैं, इनको बढ़र नहीं, टीज चाहिए यह प्रोर च्यवाब करके जिस दो कर दोड़र बताईए मां अभी कि उसे तक कर अज़रा यह जोड़रा रहे हैं, लेकि कर नहीं, ड़ीृब नहीं, क्योंकि वा ग्रिधरा इनकोप तक लेए इनको आपकी ठीग, अज़